अच्छा, IPL 2025 का जो मेगा ऑक्शन है वो इसी साल होने वाला है, लेकिन उस मेगा ऑक्शन में दोस्तों आप देखोगे कि कुछ खिलाड़ी बदले जाएंगे, कुछ कैप्टन ही बदले जाएंगे, इस टीम से उस टीम में जाएंगे। लेकिन सवाल बड़ा ये है कि मुंबई इंडियंस, जी हाँ दोस्तों, वो टीम जो 5 बार की चैंपियन है और रोहित शर्मा कैप्टनसी से हटाए गए थे पिछले सीजन और हार्दिक पांड्या को टीम में कैप्टन बनाया था, लेकिन जैसे ही हार्दिक कैप्टन बने वो टीम बिल्कुल बिखरी बिखरी नजर आई और वो टीम टॉप फोर में भी नहीं पहुंच पाई। लेकिन अब सवाल बड़ा है ये है कि क्या रोहित के साथ जाएंगे, सूर्य कुमार यादव के साथ जाएंगे या फिर हार्दिक के साथ जाएंगे। मेरे साथ अखिल भाई हैं और अखिल भाई से पूछने की कोशिश करते हैं कि मुंबई इंडियंस किसके साथ कैप्टनसी के साथ जाएगी, वो हार्दिक, रोहित या सूर्या?
भाई मनु, मुझे लगता है कि मुंबई इंडियंस को हार्दिक के साथ ही बने रहना चाहिए। ठीक है, आपने एक बड़ा गैम्बल खेला, आपने पूरे वर्ल्ड क्रिकेट को हिला के रख दिया कि रोहित शर्मा कप्तान नहीं होंगे, हमने ट्रेड कर लिया, हार्दिक पांड्या को गुजरात से लेकर आए, और हार्दिक पांड्या जो कि इंडिया के कप्तान कहे जाते थे, अब हार्दिक पांड्या के पास क्या है? अब हार्दिक पांड्या सिर्फ एक प्लेयर बन के रह गए हैं इंडियन टीम के। हाँ, स्टार ऑलराउंडर आप उन्हें कह सकते हैं, वर्ल्ड चैंपियन कह सकते हैं, डेफिनेटली उन्होंने इंडिया को वर्ल्ड चैंपियन बनाया, लेकिन हार्दिक पांड्या अब ना भारत के कप्तान है ना उप कप्तान है। लेकिन मैं फिर भी उनको कहूँगा मुंबई इंडियंस के हार्दिक के साथ ही जाएं, क्योंकि बीते एक साल में आपने जो रोहित शर्मा के साथ सलूक किया है, जो गलत बर्ताव आपने रोहित शर्मा के साथ किया, उसका कहीं ना कहीं खामियाजा आपने भुगता। आप नंबर टेन पॉइंट्स टेबल में आपका सबसे खराब परफॉर्मेंस रहा, एक एक जीत के लिए मुंबई इंडियंस तरसती हुई नजर आई थी। मैं फिर भी कहूँगा हार्दिक पांड्या कप्तान रहे, ठीक है, दो हज़ार चौबीस में जो हुआ वो हो गया, लेकिन दो हज़ार पच्चीस में एक नई टीम बिल्ड करें। क्या पता सूर्या खेल रहे हैं नहीं खेल रहे हैं, बुमराह खेल रहे हैं नहीं खेल रहे हैं, हार्दिक आपका तीन सालों के लिए कॉन्ट्रैक्टेड प्लेयर है, उसी को कप्तान बनाओ,
लेकिन आपने दोस्तों एक चीज़ और नोटिस की होगी, मुंबई वो फ्रेंचाइजी है, उनका जो डगआउट अगर आप देखें तो सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस खिलाड़ी वहीं पर आ, मिलते हैं, चाहे मलिंगा हो, और जो उनकी फ्रेंचाइजी के ओनर हैं वो भी ऐसे रहते हैं कि बस ये टूर्नामेंट जीतना है, हर हाल में जीतना, हर बार उनकी ये कोशिश रहती है।
नो डाउट।
सो I think वो स्टेबल भी नहीं करेंगे, मुझे ऐसा लगता है किसी नए खिलाड़ी को लेकर आएंगे वो टीम, क्योंकि जी हम्म
नहीं, आपकी बात मैं आपकी बात काटूंगा, आपकी बात इसलिए काटूंगा मनु, आ, बड़ी सही बात आपने कही कि मुंबई इंडियंस की जो फ्रेंचाइजी थी उसमें जो कोचिंग स्टाफ कह लो, कोच कह लो उनका, या फिर उनकी जो फ्रेंचाइजी अंबानी जो परिवार है, वो लगता था पहले पिछले तीन चार सालों में अगर आप देखोगे, पिछले दस बारह सालों में देखोगे कि यहाँ उस टीम के अंदर वो भूख थी, वो फ्रेंचाइजी थी कि यार हमें आईपीएल जीतना है बस।
बिल्कुल
लेकिन जब आपने रोहित शर्मा के साथ जो किया, सलूक जो किया, मैं फिर से वही वर्ड यूज़ करूंगा, सलूक, गलत व्यवहार, वो शायद रोहित शर्मा डिजर्व नहीं करते थे। यार इंडिया कैप्टन था, आपको एक और मौका रोहित शर्मा को देना चाहिए था। आप अचानक से हार्दिक पांड्या को ले आए, हार्दिक पांड्या की उसमें कोई गलती नहीं थी, जो भी कॉल थी फ्रेंचाइजी की थी। अब ठीक है, अब मैं चाहूँगा जब आपने इतना बड़ा कॉल लिया, रोहित शर्मा को इंडिया के कैप्टन होने के बावजूद भी आपने मुंबई इंडियंस से हटा दिया, दरकिनार कर दिया कि जाओ तुम जाओ, तुम्हारी तुम्हारी ज़रूरत नहीं है। तो अब हार्दिक पांड्या में जब आपने इतना भरोसा दिखाया था, उस भरोसे को कम से कम दो तीन साल तक तो रखो, तब तो एक बंदा अपनी नई टीम बना पाएगा। मेगा ऑक्शन में हार्दिक पांड्या के पास मौका है एक नई टीम क्रिएट करने का, और हार्दिक पांड्या के पास एक मौका ये भी है खुद को साबित करने का।
नहीं यार, वो तो ठीक है आपकी बात, लेकिन हम रोहित की बात कर रहे हैं। भाई रोहित को तो कंपेयर किया जाता है एम एस धोनी के साथ, क्योंकि एम एस धोनी भी 5 बार के चैंपियन है आईपीएल में, रोहित भी 5 बार उन्होंने टाइटल जिताया है मुंबई इंडियंस को। लेकिन क्या यहाँ पर रोहित वो कैप्टन जो टीम इंडिया को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जिता कर लाए हैं, ऐसे में क्या रोहित की तरफ देखेंगे ये टीम?
भाई मुझे वो फिर से वो रोहित शर्मा का वायरल वीडियो याद आ गया जो उन्होंने अभिषेक नायर के साथ कहा था ना कि मुंबई मेरा घर है, मैंने मुंबई को बनाया है, मुंबई मुंबई चा राजा रोहित शर्मा।
मुंबई का राजा राजा भी कहते हैं ना? हाँ वो तो
आ, लेकिन वही बात है, क्या मुंबई वापस अप्रोच करेगा रोहित शर्मा के लिए? ये तो वो बात हो गई कि हमने आपको निकाला था लेकिन अब हमें आपकी अहमियत नज़र आ गई। अब रोहित शर्मा इंडिया का कप्तान नहीं है टी ट्वेंटी में।
और और सवाल बड़ा ये भी है, आपसे ये भी पूछेंगे और इनफैक्ट लोग भी पूछना चाहते हैं आपसे कि अगर रोहित को अप्रोच करते हैं क्या रोहित बनेंगे दोबारा कैप्टन?
वही चीज़ है, अगर अप्रोच करते हैं ना, पहली बात तो मुझे लगता है कि अप्रोच नहीं करेंगे, क्योंकि अब मुंबई इंडियंस भी जानता है कि वो खुद की उनकी बेइज्जती इतनी होने वाली है, जलील इतना उनको लोग करेंगे। अब आगे बढ़ चुके हैं तो आगे बढ़ो, हार्दिक पांड्या नहीं तो सूर्य कुमार यादव, क्योंकि सूर्य इस वक्त आपका टी ट्वेंटी कैप्टन है इंडिया का।
हम्म हम्म
उसके अलावा जसप्रीत बुमराह आपके पास एक ऑप्शन है।
जी।
मुंबई इंडियंस के पास केवल तीन नाम है, हार्दिक, सूर्या या फिर बुम बुम बुमराह। इन तीनों में से कोई एक कप्तान बनेगा। रोहित शर्मा को मैं इस लिस्ट में नहीं देखता।
हम्म
अपना सम्मान अगर रोहित शर्मा को बना के रखना है स्टेटस, तो भाई कप्तानी नहीं करनी चाहिए। आप बताओ।
हम्म, मुझे भी ऐसा लगता है कि यार शायद रिलाई करेंगे हार्दिक पांड्या पे।
वो है ना, जब ईगो पे बात आ जाती है ना, खुद के ईगो पे, तो फिर इंसान अपने बारे में सोचता है ना कि टीम के बारे में।
जी। हम्म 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 अच्छा।
अब रोहित शर्मा का हो चुका, रोहित शर्मा को पता था उनके साथ गलत व्यवहार किया गया है।
हम्म
अब अगर टीम उनके पास फिर से अप्रोच करती है तो वो शायद झुकने वाली बात हो जाएगी मुंबई इंडियंस के लिए।
हम्म। और one of the most successful captain है मुंबई इंडियंस के रोहित शर्मा, जिन्होंने पांच बार ट्रॉफी जिताई है टीम को।
यार
और दूसरी चीज़ ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगी, वैसे आपको ग्राफिक्स से हम दिखा रहे हैं वो जो प्लेयर्स हैं जो मुंबई इंडियंस के लिए अभी IPL 2024 में खेले थे और ये टीम टॉप फोर में नहीं जा पाई थी क्योंकि सारे के सारे खिलाड़ी ऐसा लग रहा था कि वो टीम जैसे कैप्टन हार्दिक को बनाया गया, हालांकि बू की भी आवाज़ें आई थी मैदान से, उसके बाद काफ़ी बू हुए, उसके बाद रोहित ने रोहित ने जैसी उम्मीद की थी वैसे रन नहीं बनाए क्योंकि रोहित काउंटर अटैक करने आते थे, कोशिश करते थे बट रन बन नहीं पाते थे।
काफ़ी
लेकिन अब कहाँ खड़ी है मुंबई इंडियंस? अब वहाँ खड़ी है, वो ऐसे मोड़ पर खड़ी है जहाँ पर मुंबई इंडियंस IPL 2024 में देखें तो काफ़ी नीचे रही थी, लेकिन इस सीजन में एक दो टीम और याद आती है कि इनकी हालत वैसी ना हो जाए जो बाकी टीमों की, जैसे दिल्ली हो गई, पंजाब हो गई, बेंगलोर हो गई। और पंजाब को तो आप यकीन नहीं मानेंगे अखिल भाई, सेवनटीन सीजन हुए आईपीएल के, सोलह कैप्टन बदल चुके हैं, सोलह कैप्टन बना चुके हैं और मेरी टीम है।
आपकी फेवरेट टीम है। नहीं, मैं मैं तो धन्य हूँ यार, ये मोनू मोनू चहल जैसे कुछ फैंस है जो अभी भी पंजाब को दिलो जान से सपोर्ट करते हैं यार।
हालांकि <laughs>
एक बार फिर से आपको प्रणाम।
अरे भाई क्या करें, हरियाणा से आते हैं ना, तो हरियाणा वो लगाव रहेगा ही रहेगा। जहाँ से आप आते हो ना वहाँ से, आप राजस्थान से आते हो तो आप जयपुर राजस्थान है, लेकिन यार पंजाब में पता नहीं वो दिल सा लगा हुआ कि चलो भले ना जीते बट कोशिश
हरियाणा हरियाणा के बगल में ही राजस्थान है, ठीक है। प्री, प्रीति प्रीति जिंटा की जो खुमारी है वो अभी तक मोनू चहल के दिलो दिमाग में छाई हुई है।
<laughs> नहीं यार ऐसा भी नहीं, लेकिन दोस्तों आ, जैसे नहीं एक चीज़ हो रहा है ना कि भाई जब ये पंजाब खेलती है ना, जो स्टार्टिंग जब करती है इनिशियल फेज में, जी हाँ, तो उस समय बड़ा अच्छा खेलती है, ऐसा लगता है कि यार इस बार टॉप फोर में पक्का है, लेकिन एन मौके पर आके चुक जाती है।
डिम्पल गर्ल जी नहीं अपने पास रखिए माइक। वो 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 एक दो मैच, वो एक दो मैच स्टार्टिंग के करने के बाद पंजाब एक होप देता है, लेकिन वो उनकी होप फिर पता नहीं कहाँ उनका तेल निकल जाता है।
हाँ एक दो हम्म हम्म <laughs> निकल जाता है। लेकिन मुंबई इंडियंस में अगर देखा जाए तो भाई एक से बढ़कर एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो ऐसा लगता है सबसे बड़े गेम चेंजर हैं। बॉलिंग देखें तो बुमराह आपको नजर आते हैं, बैटिंग में देखें तो सूर्य कुमार यादव हैं, और ऊपर अगर आप देखें तो ईशान और रोहित लेफ्ट राइट कॉम्बिनेशन है। लेकिन क्या ये लेफ्ट राइट कॉम्बिनेशन अखिल भाई, कुछ लोग ये भी पूछना चाहते हैं क्या रोहित इस बार दूसरी फ्रेंचाइजी में जा सकते हैं, जा सकते हैं?
अब रिपोर्ट्स तो आ रही है कि रोहित शर्मा शायद IPL 2025 के मेगा ऑक्शन से पहले किसी और फ्रेंचाइजी से कांटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि जो बड़े प्लेयर्स होते हैं उनके पास एक ऑप्शन रहता है कि वो आउटडोर डील कर लेते हैं टीम के साथ। अब किस टीम में जाएंगे, रिपोर्ट्स और भी आ रही हैं कि दिल्ली शायद अपने साथ जोड़ सकता है, केकेआर जोड़ सकता है, सीएसके जोड़ सकता है। सीएसके का नाम इसलिए आ रहा है क्योंकि ऋतुराज गायकवाड़ भी प्लेऑफ में नहीं लेके गए थे सीएसके को, उनकी बल्लेबाजी पे भी असर पड़ा था।
जी।
चेन्नई की बल्लेबाजी थोड़ी कमज़ोर हुई थी। आ, अगर मेरी मानो तो यार मैं तो यार आरआर का सपोर्टर हूँ, मैं तो चाहूँगा राजस्थान में आ जाए, आप चाहोगे पीबीकेएस में आ जाए, पंजाब में आ जाए, लेकिन
खबरें आई थी वैसे एक बार कि पंजाब में आ रहे हैं रोहित, तो ऐसे कुछ खबरें आई थी वायरल, हालांकि कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं था दोस्तों, लेकिन उसमें कयास लगाए गए थे कि क्या रोहित पंजाब में आएंगे, लेकिन अगर पंजाब में आ गए तो बल्ले बल्ले पंजाब की, हम कहते हैं तो पंजाब में यार देखिए जी।
हाँ प्रीति जिंटा का एक वायरल बयान था। हाँ देखा, अपने अपने बारे में सोचता है बंदा क्या नहीं यार, ये मैं तो चाहूँगा रोहित मुंबई में बने रहें, लेकिन अगर किसी अन्य फ्रेंचाइजी में जाते हैं तो मैं चाहूँगा सीएसके या फिर केकेआर।
हम्म हम्म लेकिन अखिल भाई, लगता है आपको जब captain बदलते हैं, भाई टीम तो वही है, लेकिन कप्तान बदलने से इतना कुछ हो जाएगा, आपने सोचा था?
यार असर तो पड़ता है, असर पड़ता है, क्योंकि एक कप्तान ना पिछले 10-11 सालों में आप देखो 2013 में कप्तान बने, 2013 से लेकर 2023 तक एक टीम बिल्ड की उन्होंने, हार्दिक पांड्या को बैक किया।
क्योंकि पर पड़ता है। हम्म
वरना 2015 के बाद ही जो खबर थी, रोहित शर्मा का खुद का बयान था कि मुंबई फ्रेंचाइजी हार्दिक पांड्या से मतलब परेशान हो गई थी एक सीज़न के बाद, उनको ड्रॉप करने वाली थी, लेकिन मुंबई हार्दिक रोहित के कहने पर हार्दिक को रिटेन किया गया, बुमराह को रिटेन किया गया, और आज देख लीजिए बुमराह और हार्दिक दोनों इंडिया के वर्ल्ड क्लास प्लेयर है, वर्ल्ड क्लास। बुमराह के बिना हमारी बॉलिंग अधूरी है। Hardik Pandya T twenty cricket की जान बन चुके हैं, भले ही अब कप्तान नहीं है, लेकिन जिस तरीके का परफॉर्मेंस वर्ल्ड कप में हार्दिक पांड्या ने डेथ ओवर में किया था वो काबिल तारीफ था। तो एक कप्तान अपनी टीम जनरेट करता है, इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि हार्दिक पांड्या को 2024 में वो समय नहीं मिला, कुछ युवा प्लेयर्स से उनको बैक किया उन्होंने। अब अगर वो 2025 में कप्तान बनते, एक नई टीम बनाते हैं, तो मैं कहूँगा उसमें हार्दिक पांड्या का और मुंबई इंडियंस का भला हो सकता है। आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है मोनू, आ, कप्तान कौन हो, रोहित का रोहित के ऊपर डिसीजन मुंबई इंडियंस ले या ना ले, रोहित अगर किस फ्रेंचाइजी में जा रहे हैं तो कहाँ जाएं, रोहित को लेकर आपकी क्या सोच है, और हार्दिक स्पेशली हार्दिक पांड्या कप्तान होने चाहिए?
हम्म, जैसे आपने कहा, जैसे हालांकि जो उनका थिंक टैंक है वो सोच के तो यही लाया था कि तीन से चार साल तो कम से कम हार्दिक से रिलाई करें, because हाँ चार साल था ना।
ऑफिशियल स्टेटमेंट था कि हम अगले चार सालों तक हमारा हमारा फ्यूचर देख रहे हैं, मार्क बाउचर ने कहा था।
हम्म हम्म बिल्कुल, तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि अगर आप फ्यूचर देख रहे हैं तो फिर एक एक सीजन से तो आप ये नहीं कर सकते कि यार हार्दिक बुरे कप्तान है, उतने तो बुरे नहीं है, नंबर वन। नंबर टू चीज़ ये है कि जैसे आपने कहा रोहित, अब रोहित खुद नहीं चाहेंगे कि मैं कैप्टन बनूं, क्योंकि रोहित जो खिलाड़ी पांच बार उस टीम कैप्टन रह के पांच बार ट्रॉफी जिता चुका है और उसके बाद भी आप कैप्टन से हटा देते हैं, सो I think कहीं ना कहीं तो वो अंदर से खनकता है।
ये बिल्कुल हम्म
अगर आप मुझसे पूछें, अगर मैं कैप्टन हूं और मैं पांच बार चैंपियन बना चुका हूं और सक्सेसफुल फुल दो टीमें ही तो हैं, चेन्नई और मुंबई, अगर उनमें मैं कैप्टन रहा था और पांच बार मैंने ट्रॉफी जिताई है और मुझे हटा दिया जाता है तुरंत और उसके बाद फिर किसी और को लाया जाता, फिर वापस मेरे पास आते, तो मैं नहीं बनूंगा, सिंपल सी बात है, मेरा तो ये फंडा। अब रही बात आपने जैसे पूछा कि क्या रोहित किसी और फ्रेंचाइजी के लिए खेलेंगे, देखिए रोहित का अपना टेक है, लेकिन रोहित ने कई बार ये भी कहा है कि मैं एक ही फ्रेंचाइजी के लिए खेलूंगा, मुंबई के लिए खेलूंगा, उन्होंने बहुत बार ऐसा बोला है। लेकिन काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा ये देखना। और जैसे मैंने आपको बताया मेगा ऑक्शन जो आने वाला है वो दशा और दिशा दोनों तय करेगा मुंबई इंडियंस की। अब फिर से आपको ग्राफिक्स के जरिए दिखाते हैं, ये वो प्लेयर है। अब सवाल बड़ा ये है अखिल भाई, आ, लोग भी जानना चाहते हैं रिटेंशन की जब बात आएगी तो वो कौन से छह प्लेयर होंगे जो रिटेन किए जाएंगे?
भाई अभी तो छः वाला खैर रूल ऑफिशियल लागू नहीं हुआ है, लेकिन इससे पहले जो रूल था कि चार प्लेयर आपको रिटेन करने हैं, बाकी सब आपको रिलीज़ कर देने हैं। अब अगर मैं पुराने रूल पे ही जाऊँ, क्योंकि अभी छः वाला ऑफिशियल नहीं हुआ है।
नहीं, वो जो मीटिंग हुई थी ना बीसीसीआई और आईपीएल के फ्रेंचाइजियों के ओनर की, उस मीटिंग में यही निकल कर आया था कि भाई सारे ओनर्स ये चाहते हैं, सारे नहीं मतलब तकरीबन एटी परसेंट, एटी परसेंट वो चाहते हैं कि रिटेंशन की लिस्ट लंबी हो, ज़्यादा हो, मतलब वो आठ तक भी मांग कर रहे थे, <laughs> आठ तक चाह रहे थे, लेकिन जो टीमें अच्छा कर रही हैं उन्होंने नहीं बोला, जो टीमों का बैलेंस अच्छा है।
हाँ। तकरीबन एटी परसेंट हाँ। आठ तक चाह रहे थे। हाँ इसी इसीलिए इसीलिए अभी तक उस पर ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं आया है।
हाँ हाँ
तो अगर हम पुराने नियम पे ही जाएं कि चलिए चार प्लेयर रिटेन करने हैं, तो मुझे लगता है कि ये टीम सूर्य कुमार को रिटेन करेगी, सूर्या क्योंकि टी ट्वेंटी कैप्टन भी है इंडिया के।
हम्म
उसके अलावा jasprit bumrah, उसके अलावा ये टीम रिटेन कर सकती है टिम डेविड को, और फिर शायद रोहित हार्दिक पांड्या को।
हम्म हम्म
रोहित शर्मा मुझे नहीं लगता कि मुंबई इंडियंस सब रिटेन करने वाली है।
अच्छा, पुराने फॉर्मूले पे जा रहे हो, चार चार खिलाड़ी है ना,
हाँ सूर्या, हाँ पुराने फॉर्मूले पे अभी चेंज जब ऑफिशियल नहीं है तो फिर क्यों करें।
हाँ सही बात है।
सूर्या, बुमराह, टिम डेविड और आपके हार्दिक पांड्या सबसे लास्ट में कप्तान।
हम्म मुझे भी यही लगता है, मुझे भी नहीं, मुझे चार क्या चेंज करूंगा, रोहित ऊपर से रहेंगे, रोहित, सूर्या, बुमराह।
आप बताओ, कुछ तो चेंज कर दो। मैंने रोहित नहीं लिया, नहीं मैंने लिया सूर्या, बुमराह, सूर्या, बुमराह, टिम डेविड, टिम डेविड एक फॉरेन प्लेयर और एक हार्दिक पांड्या।
अच्छा आपने लिया तो मैं तो हम्म हाँ हाँ अच्छा टिम डेविड लेंगे। हम्म नहीं मैं तो बुमराह के साथ जाता हूँ, रोहित, सूर्या और हो सकता है ईशान को भी रख ले, क्योंकि ईशान भी एक्स फैक्टर है यार, उन्होंने बनाए रन ऊपर से।
नहीं, ईशान ने जो अपनी पिछली <laughs> फरवरी के बाद बल्कि दिसंबर के बाद से जो इमेज क्रिएट किया ना वर्ल्ड क्रिकेट में, उसको देखते हुए और जो परफॉर्मेंस भी उनका रहा है, खेल ही नहीं रहा है बंदा, तो उसको देखते हुए भी शायद ईशान किशन मेरी लिस्ट में तो नहीं है भाई।
हम्म नहीं अभी जो टूर्नामेंट आने वाला है, बुची बाबू आप बात कर रहे थे, जो टूर्नामेंट खेला जाएगा रेड बॉल के साथ, क्या पता वहाँ ईशान अच्छा रन बना दे और फिर टीम में कम बैक हो जाए, ऐसा भी हो सकता है, क्योंकि मौके तो हर किसी को मिलते हैं वैसे।
कौन जाने, बिल्कुल हो सकता है। तो आप रोहित को रिटेन कर रहे हो?
हाँ मैं रोहित के रिटर्न कर रहा हूँ यार, रोहित को नहीं जाने देगी मुंबई।
कॉल कई कई सारे लोग वैसे रोहित को रिटेन कर रहे हैं, लेकिन मैं रिटेन नहीं कर रहा यार, ईगो वाली बात आ गई अब।
हम्म <laughs> लेकिन लगता है कि मुंबई रिटर्न कर लेगी रोहित को। रोहित, सूर्या, बुमराह और जो चौथा ना मैंने कौन सा बताया था, ईशान, हाँ ईशान, ये चार खिलाड़ी हो सकते हैं रिटेंशन की लिस्ट में। लेकिन इसके अलावा आप भी बताइए दोस्तों, तभी मजा आएगा यार, आपको क्या लगता है कौन से वो खिलाड़ी हो सकते हैं जिसे रिटर्न करना चाहिए और किसे कैप्टन बनाना चाहिए, ये भी बताइए हमें। क्या रो, रोहित के साथ जाना चाहिए, सूर्या के साथ? वो सूर्या ने जो कैच पकड़ा था ना यार, ऐसा लगा था वो कैच नहीं था, वो मैच भी था, और उसके बाद सूर्या अलग ही सूर्या हो गए, है ना, वो कहते हैं चमत्कार है तो नमस्कार है।
बिल्कुल चमत्कार है तो नमस्कार है, कप्तान भी बन गए भाई इंडिया के।
बताओ
उसके अलावा भाव इतने बढ़ गए, अब सूर्य कुमार ने खुद अपने बयान में कहा है कि मैं तीनों फॉर्मेट खेलना चाहता हूं, मैं अब सिर्फ टी ट्वेंटी का प्लेयर नहीं हूं, मैं वनडे भी खेलूंगा, टेस्ट भी खेलूंगा।
जी।
हालांकि वो तो खैर भगवान बताएगा, मतलब उनकी खुद की फॉर्म तय करेगी कि वो तीनों फॉर्मेट खेल पाते हैं नहीं खेल पाते, लेकिन सूर्या उस कैच के बाद अलग ही सूर्या बन गया है।
नहीं मैं तो देखो टी ट्वेंटी में बड़ा इंप्रेस किया सूर्या कैप्टनसी ने।
टी ट्वेंटी में तो सूर्या का कोई जवाब ही नहीं है। टी ट्वेंटी में आप टीम इंडिया सूर्या के बिना पूरी तरीके से अधूरी है, लेकिन वनडे और टेस्ट की बात करोगे तो अभी वहाँ जगह नहीं बन पाती।
हम्म हम्म। और एक चीज़ और है ना, कैप्टन वैसा होना चाहिए T twenty format. T twenty बड़ा छोटा फॉर्मेट है और ऐसे में ऐसा कैप्टन होना चाहिए जिसमें विल पावर हो, जो करके दिखा दे, पूरा मैच रुख पलट दे। अब जैसे Surya Kumar Yadav mister three sixty degree उनको कहा जाता है, कई बार तो ऐसा लगता है थ्री सिक्सटी से बियॉन्ड चले जाते हैं। तो जैसे ही वो बैटिंग करते हैं, अभी जैसे आपने श्रीलंका के साथ हमने देखा भाई क्लीन स्वीप करके आए, क्लीन स्वीप दोस्तों।
भाई वो बॉलिंग भी की थी यार, हैट्रिक पे था बंदा, मतलब छह गेंदों में छः छः रन डिफेंड करने थे और हैट्रिक पे थे।
और अच्छा बता दो। हम्म हैट्रिक पे थे, लास्ट ओवर किया था ना उन्होंने, शायद लास्ट लास्ट ओवर किया था मुझे जहाँ तक याद है, और मैच रोक दिया।
लास्ट ओवर किया था, बिल्कुल लास्ट ओवर किया था।
देखो इस तरीके का कैप्टन होना बहुत इंपॉर्टेंट है और कैप्टन दूसरे को बनाना चाहिए जिसमें वो इम्पैक्ट हो, और I think बोल्ड को लेना चाहने और इम्पैक्ट मुझे अगर लगता है तो सूर्य कुमार यादव में लगता है।
जो बोल्ड को लेना जाने,
मैं तो अगर वैसे हमने एक पोल भी क्रिएट किया दोस्तों, उस पोल पे भी अपनी राय दे सकते हैं, लेकिन ये कुछ समीकरण इस वक्त बनता हुआ नजर आ रहा है मुंबई इंडियंस का, लेकिन बड़ा दिलचस्प होगा ये देखना। और जाते जाते अखिल भाई ये बताइए हमें, क्या मुंबई इंडियंस IPL 2025 में चैंपियन बन रही है या टॉप फोर में जा रही है या फिर नीचे ही रहेगी?
मैं बताऊं कौन चैंपियन बनेगा? हल्ला बोल राजस्थान, बात खत्म।
अब देखिए राजस्थान से आते हैं तो फिर कैसे कह सकते हैं, लेकिन चलो दूसरी टीम तो बता दो, दूसरा ऑप्शन तो बता दो, वहां भी नहीं है मुंबई <laughs> टॉप फोर में।
<laughs> नहीं नहीं नहीं, टॉप फोर में भी नहीं है।
अच्छा अब देखिए दोस्तों आप भी अपनी राय दीजिए, बस मुझे ये लगता है कि टॉप फोर में तो आ जाएगी टीम, चैंपियन पता नहीं बनेगी नहीं बनेगी, वो पता चलेगा मेगा ऑक्शन में कि वो कैसे करेंगे खिलाड़ी।
पंजाब चैंपियन,
पंजाब तो चैंपियन बनेगी <laughs> पंजाब चैंपियन बनेगी।
पंजाब से ना होए
हम्म, अरे पंजाब टीम करेगी ऐलान, बदलेगी कप्तान यार, क्या पता नया कप्तान बदलता है, क्योंकि देखो शिखर धवन तो नहीं हो, मुझे ऐसा लगता है।
तो अब एक पैकेज भी किया शायद आपने,
पैकेज भी किया वो भी आप जाकर देख सकते हैं, उसे मैंने बारीकियां से बताया है कि कहाँ कहाँ ये चूक जाते हैं और कहाँ कहाँ इनके पास अभी ऑप्शन है, उनको कैप्टन बना सकते हैं। दो तीन खिलाड़ी अभी इस वक्त रेस में है, वो बड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा, वो अभी आप जा, जाकर देख सकते हैं। लेकिन कहाँ देखेंगे, News Nation Sports पर, और बेल आइकन ही बता, दबाइए, क्योंकि जैसे ही आप बेल आइकन प्रेस करेंगे तो सारी नोटिफिकेशन आपको आती रहेंगी कि अभी क्या क्या चल रहा है।
डिटेल्ड पैकेज।